हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का audiobook hindi में। आज फिर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक छोटी सी motivational story जिसका नाम है सकारात्मक व्यवहार। एक बार एक आदमी एक सेठ की दुकान पर नौकरी करता था। वह बेहद ईमानदारी और लगन से अपना काम करता था। उसके काम से सेठ बहुत ही खुश था और सेठ द्वारा मिलने वाली तनख्वाह से उस आदमी का गुजारा आराम से हो जाता था। ऐसे ही दिन गुजर रहे थे। एक दिन वह आदमी बिना बताए काम पर नहीं आया। उसके न आने से सेठ का काम भी रुक गया। तब सेठ ने सोचा कि यह आदमी इतने दिनों से ईमानदारी से काम कर रहा है, मैंने कब से इसकी तनख्वाह भी नहीं बढ़ाई है, इतने पैसों में उसका गुजारा कैसे होता होगा। सेठ ने सोचा कि अगर इस आदमी की तनख्वाह बढ़ा दी जाए तो यह और मेहनत और लगन से काम करेगा, और उसने उसी महीने से उस आदमी की तनख्वाह बढ़ा दी। उस आदमी को जब एक तारीख को बढ़े हुए पैसे मिले तो वह हैरान रह गया, लेकिन वह कुछ नहीं बोला और चुपचाप पैसे अपनी जेब में रख लिए। धीरे धीरे बात आई गई हो गई। कुछ महीनों के बाद वह आदमी फिर से कुछ दिन के लिए गैर हाजिर हो गया। यह देखकर सेठ को बहुत गुस्सा आया। वह सोचने लगा, कैसा कृतघ्न आदमी है, मैंने इसकी तनख्वाह बढ़ाई पर इसने न तो कोई धन्यवाद किया और न ही अपने काम की जिम्मेदारी समझी। इसकी तनख्वाह बढ़ाने का क्या फ़ायदा हुआ, यह नहीं सुधरेगा। और उसी दिन सेठ ने उस बढ़ी हुई तनख्वाह को वापस लेने का फैसला कर लिया। अगली एक तारीख को उस आदमी को फिर से वही पुरानी तनख्वाह दी गई, लेकिन हैरानी की बात यह रही कि वह आदमी इस बार भी बिल्कुल चुप रहा। उसने सेठ से जरा भी शिकायत नहीं की। यह देखकर सेठ से अब रहा नहीं गया और वह पूछ बैठा, बड़े अजीब आदमी हो यार, जब मैंने तुम्हारे गैर हाजिर होने के बाद पहले तुम्हारी तनख्वाह बढ़ा दी थी तब भी तुम कुछ नहीं बोले, और आज जब मैंने तुम्हारी गैर हाजिरी पर तनख्वाह फिर से कम कर दी है तुम फिर भी खामोश हो, इसकी क्या वजह है? उस आदमी ने जवाब दिया, जब मैं पहली बार गैर हाजिर हुआ था तो मेरे घर एक बच्चा पैदा हुआ था। उस वक्त आपने जब मेरी तनख्वाह बढ़ा कर दी थी तो मैंने सोचा ईश्वर ने इस बच्चे के पालन पोषण के लिए उसका हिस्सा भेज दिया है, इसलिए मैं ज़्यादा खुश नहीं हुआ। जिस दिन मैं दोबारा गैर हाजिर हुआ उस दिन मेरी माता जी का देहांत हो गया था। आपने उसके बाद मेरी तनख्वाह कम कर दी तो मैंने मान लिया कि मेरी माँ अपने हिस्से का अपने साथ लेकर चली गई हैं, तो फिर मैं इस तनख्वाह को लेकर आखिर इतना परेशान क्यों हूँ? उसकी बात सुनकर सेठ गदगद हो गया। उसने उस आदमी को गले से लगा लिया और अपने व्यवहार के लिए उससे माफ़ी भी मांगी। उसके बाद उसने न सिर्फ उस आदमी की तनख्वाह पहले जैसी कर दी, बल्कि उसके बाद उसका और भी ज़्यादा सम्मान करने लगा। इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमारे जीवन में अक्सर सकारात्मक और नकारात्मक दोनों तरह की घटनाएं होती रहती हैं। जो आदमी एक अच्छी घटना से खुश होकर अनावश्यक उछलता नहीं और नकारात्मक घटनाओं पर अनावश्यक दुख नहीं मनाता और हर दशा में अपनी सोच को सकारात्मक बनाए रखते हुए सच्ची लगन और ईमानदारी से काम करता रहता है, वही आदमी जीवन में स्थायी सफलता प्राप्त करता है। दोस्तों, यही थी आज की हमारी एक छोटी सी motivational story. ये स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और audiobook hindi चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।